अल व्हाइक तो विएक कैसे हbonतर है आपनी एप्जेट गाम में हल को तो सब बरच को अपने कर अबिद्र कांव है बड़े मुश्कूल दोस्तोग में आपका in PZ आएट पर और नवह द है क्या रिसमांस है और यहां कि प्रतोग सब जो आने रहते हैं जब जाकर भाई वो आएंगे तो हम उने भी भाई फिट कर देंगे तो चलिए भाई फिलाल के लिए चलते है टेस्टाइड लेते है अभी मैं जा रहा हूं भाई अपने नहीं हाल तक वहां पर अपने लाल परी भाई वह भी काफी दिन से कड़ी है तो आज थोड़ा भाई उसे भी चला लेते है एक्चुली क्या है भाई अपना जो यहां का एरिया थोड़ा बहुत सेफ नहीं है बच्चे और भाई बाई के साथ काफी चेड़कान करते रहते है जब तक भाई घर में थी तब तक बिलकुल सेफ थी अब जैसे भाई बन गी यह थोड़ा बहुत र बाई टाइट करेंगे और बाकी इसकी अलाइनमेंट गड़ा देखते है भाई फिलाद वर्मस्ट सब चीजे साही है इसका जो है हैंडल लोटी जो है वह आनी रहती है वह इसमें चेंज होगी जो इसका अगर इसमें हलकी सी अलाइनमेंट भी रही होगी वह ठीक हो है इसकी हैंडल टीकी वरसे बाकी जो चीजे सबी चेंज हो चुकी है एंटर्ग वाइस को मास्तिस लेंड हो गया रहा सब कुछ खराब हो गया था वह हमने चेंज किया है वाकी तो बाई काफी प्यारी लग दिये है चलाने को उन्जन साइट से जो है यह वाली बाई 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 बब्लिंग वेरा बिलकुल नहीं है अब सब्साइच चर रहा है और सब सौ्टिड है तो चाहरी देखिए बिलकुल साही है सिस्टम और चलने में वाई बिलकुल वैसी है जैसी लास्ट रिएम थि चाहर इसका ब्रतम पर्फेक्ट है तो चलो चलिए दोस्तों थोड़ा किसको वाइट टेस्ट कर लेते हैं अच्छे से थोड़ा भाई डॉन सेट करना पड़ेगा इसमें ग्रिप नहीं है तो हम पुड़ा कम स्पीड से चलेंगे फिलाल के लिए चलाने में मौरा तो ऐसे कूब आ रहा है थोड़ वाइट टायर से हमें लग रहा है डर बाकिस का अब्यस वेरा वाई प्रॉपर काम कर रहा है देखो कितने अच्छी ब्रिंगिंग है लेक्ट इसने में दिखते थी सब भाई हमने ओके कर दिये इसकी चैन थोड़ी हवाज कर रही है तो उसका भी हम काम कर देंगे मुश्कार ठीक ठाक तो भाई सहाब माला तो आ रहा है वाई थोड़ा सा कौन से बाइस का डीला है हलके से जटके लग रहे हैं बाकी सब पर्फेक्ट है ब्रेकिंग गरा भाई सब कुछ सही है तो चलो भाई बाकी चलते है पहले पहुँचाते है और अपने इलाल पर इपो भी देखते है भाई उसका क्या सिस्टम है इलाल आपको यह अपडेट देना था और इसकी थोड़़ा सीनेमेटिक्स देने थ अपर इस बाई को निकान लेके लिए काफी बंडो की हल्प लगी है तो बड़ी मुश्किल दफाई यह बाई कमने निकाली उपर और काफी प्यार से निकाली क्योंकि भाई स्क्रेश गया ना लग जाए उसकी दिक्कत है और इस बाई को दोस्तों जो है से पर अपना वह सेफ है और घर भी है आसपास तो ओवरोल जाद निकरनी होगी बाई की भाई रिसकी यह चीजे है अब भाई जीजिए फिलाल भाई एक पर वोड की कंडिशन देखिया चलिकाफी ज़्यादा वारिश है यह सवाई से रोड कंडिशन भी खराब है सबसे ज़्यादा पॉइंड एक पॉइंड जो है दोस्तों काफी ज़्यादा कराब है वहां पर देखते वाई हम फसेंगे कि यह नहीं फसेंगे क्योंकि भाई वहां पर जो है कीचर काफी ज़्यादा कटा हुई है अगर पीडर वीडियो वालो ने आज काम किया होगा तो वहां पर सभी होगा अगर नहीं क्या तो दोस्तों काफी ज़्यादा बुरा लोगा बाकी आपसे मिलते है भाई उसी पहुचने ही वाले वो रवाई वो पॉइंट और वहां से जाना बड़ा मुश्किल है तो भाई वो देखो जिसकी में बात करा था भाई यही है वो रोड मन करा रहा है यहां के लिजाओं तो चले दोस्तों देखते है कि एसा रहता है यहां से वहां तक का सफर माई गॉड एक चले चलो चलो चलू चलो जलू टार चला चलट था वाई हम भी बहह गें थे गिर्ते घिर्टे बचली आट ह करवाइन हखाने के अगले टर्रम में करव ठोड़ी भाई तब जाकर निकलीए हम यहां से अधरवी भाई कॉर पसंगे चांस अना का यु** ते क्योंकि रियर टायर के बुरे हालत है भाई हलका स्किट्ट इसने करी दिया था चलो कोई ना सेट निकल गए कोई बात है माश्कार अब दोस्तों देखेंगे अपना जो है लाल परी का क्या ही सिस्टम है लाल परी की क्या आले भाई आज कल का फिट न हो गया है उसे चलाया नियुनावी उसे स्टार्ट किया मेरे व्रदा ने भी स्टार्ट नहीं किया बेशक्चापी मैंने भाई उसके पास भी देर रखी थी जाम देखते हैं वाई अपना लाल परी क्या रियक्ट करती है बावने में तो आई यह वाई एक नमबर अब आई अब इसे स्टार्ट करते हैं चलो अब देखते वाई स्टार्ट होती है मैं तो बाई चोक लगाँगा अब आई ऐ जालो आई साब कि अपनी बाइक जो है स्टार्ट होगी है प्रॉपर पड़ी है तरीके से अब मिंत्याफ से बात में भाई अपने बाइक को जो है एपजेट को यहां पर रखेंगे और तालपरी को खल ले चलते है तो चलो दोस्तों जाने से पहले मैं भाई आपको थोड़ी बहुत जो है स्पाइक की कंडिशन दिखा देता हूं आप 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 देख लो ढंसे तो फिलाल के वाई की जो है ओर लुक भाई कुछ ऐसी आ रही है और एक पर बताना भाई यह वाई फिलाल कैसी लेगी तो यह हो चोड़े मोटे बार्स रहते है वाई इसकी जैसे की वाई अपने टेल होगी और इसका लोर हेंडल टी और एक जो रियरेट है भाई वो इसमें लगाना रह गया है बाकी जो काम है वाई को अवर रोल डन हो गया है और कुछ यह लुक आ रही है फड़ी बाद भाई इसकी ब्लू का कॉमनेशन थोड़ा आगी से तो फिलाल भाई सही बन रहा है पर वीचे भी हो सकता है भाई हम जो यह वाले पार्ट से यह तो इन्हें भाई ब्लू पैंट करते या फिर इन्हें भाई नहीं भी मंगवा दे ताकि जो है इसकी जो रोलुक अच्छी आएगी ताकि हम ब्लू करेंगे ताकि भाई कॉमनेशन जो है बिल्कुल सही हो फिर अला भी मैंने वह मंगवा रखा है जैना उसके बाद देखते हैं और वालुक इसकी कैसी आती है बाकी फिलाल इस वीडियो के लिए यही कुछ था अब चलते हैं अपनी लाल परी को लेकर घर की और और देखते भाई इस पॉइंट से हम कैसे निकलते हैं कैसे नहीं और इसे रखते हैं हम भाई सीब जोन में कि कब देखना भाई फरस्ट गेर में यह बाई देखो कितनी ज्यादा गी चलते हैं भाई अपनी लाल परी के साथ आई गाल सब्सक्राइबन सेकश्णी चलते हैं अब घर की ओर शाम को टाइम हो रहा है भाई अभी हमने प्ति कशेंडवारे पॉइंट से निकलना भी है तो देखते हैं घक्राइबन से कला मता है켜ई पल में मृज़कर फोर में अब सब देखते हैं यहां से वाई क्या सिस्टम रहता है अबना वाई एक बाद देखो कितनी ज्यादा कीच्छर है भाई साथ लो भाई यह क्या हो रहा है भाई भाई साथ बहुत ज्यादा गंदी की चर्ज़ भाई वह यहां पर है मेरी बाई की टायर है वह बिल्कुल सापते एक बर मैं आपको भाई दिखा दूँ टायर कितने कितनी जो है अपनी बाई जो डूबी है तो यह देख लो आई अपने टायर और पूरे डूबेव है जहां तक अपना टायर होता है उसे भी उपर रिम तक और निचे अपने जो साइट सेंट मिटल सेंट पिछला टायर देख लो भाई और एक बाद भाई आपको राइट साइट से भी दिखाते हैं राइट साइट से भाई यह कुछ हाल है और यह लगा है अमने भाई वह आरेस वाला मड़काट इसका अपडेट में दिया नहीं होगा आपको तो यह ओरर कुछ लुकार यह इसके साब बाकी डुटेल में सब्सक्राइब करिए जय हिंद जय वारत